हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम knuckle Joint के कुछ इंपॉर्टेंट numericals सॉल्व करेंगे, क्योंकि knuckle Joint से जो आपके numericals हैं वो आपके सेमेस्टर एग्जाम में काफ़ी बार पूछे जा चुके हैं। तो वीडियो आप सभी स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो को आप कंप्लीट ज़रूर वॉच करें। और knuckle Joint से जो numericals पूछे जाते हैं, आज की इस वीडियो में सारी चीज़ें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप हर पॉइंट पे सारी चीज़ें यहाँ पर क्लियर करता हुआ चलूँगा। और ये वीडियो आप कंप्लीट एक बार देख लेंगे तो आप जो है knuckle Joint के जो numericals हैं बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिए, सारी चीज़ें आपको बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन की जाएंगी। तो चलिए देखते हैं कि हमारा जो है सबसे पहले क्वेश्चंस क्या है। तो देखिए ये क्वेश्चन, और आप सभी के लिए मैं एक टिप्स देना चाहूँगा कि यदि आपके पास Machine Design की अच्छी बुक है तो आप उसके जो एग्जाम्पल वगैरह हैं उनको सॉल्व कर लीजिए, क्योंकि काफ़ी बार जो आपके सेमेस्टर एग्ज़ाम हुए हैं उसमें जो आपका क्वेश्चंस पूछा जाता है numerical, वो एग्जामिनर आपके जो है एग्जाम्पल से ही रख देता है। तो आपके पास बुक वगैरह जो भी है आप उसके numericals एग्जाम्पल वाले सॉल्व करिएगा, उसी से मैक्सिमम आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं कि आखिर क्वेश्चंस में पूछा क्या गया है। आपका क्वेश्चन है 120 किलो न्यूटन भार वहन करने के लिए नक्कल जोड़ की संरचना कीजिए, दिए गए अनुमेय प्रतिबल निम्न है। यहाँ पर आपका तनन जो प्रतिबल है 75 मेगा पास्कल है, कर्तन आपका प्रतिबल है 60 मेगा पास्कल और संपीड़न जो आपका है 150 मेगा पास्कल, ये वैल्यू आपको दे रखी है। अब सबसे पहले knuckle Joint में जो आपका numerical सॉल्व करने का तरीका ये होता है कि सबसे पहले जो भी चीज़ें आपको गिवन है, ये अप्रोच आप सभी numerical में सॉल्व करने में कर सकते हैं कि जो भी वैल्यू आपको गिवन है उसको आप लिखिए और उसकी जो यूनिट है पहले आप सेम कर लीजिए। तो जैसा कि सबसे पहले आपको यहाँ पर P की वैल्यू दे रखी है 120 किलो न्यूटन, तो P की वैल्यू को आप यहाँ पर न्यूटन में कन्वर्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए कि एक किलो न्यूटन में आपका जो है 1000 न्यूटन होता है, तो 1000 में यहाँ पर 1000 हो गया। अब यहाँ पर पावर 4 क्यों है, क्योंकि ये था 120, यहाँ पर एक इसमें ले आओगे तो 1 2 3 4, तो इसको हम लिख सकते हैं 10 की पावर 4, तो P बराबर बारह गुणे दस की घात चार न्यूटन हो जाता है। उसके बाद आपका जो है अनुमेय तनन प्रतिबल 75 मेगा पास्कल है, इसको हम न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में कन्वर्ट कर लेंगे, क्योंकि मेगा पास्कल और न्यूटन पर एम एम स्क्वायर जो है दोनों वैल्यू आपकी बराबर होती हैं।
उसके बाद आपका जो है आता है अनुमेय कर्तन प्रतिबल। यहाँ पर इसकी जो वैल्यू है इसको हम एफ एस से डिनोट करते हैं। अनुमेय कर्तन प्रतिबल की वैल्यू जो है साठ मेगा पास्कल है, इसको भी हम न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में लिख लेंगे। उसी तरह आपका अनुमेय संपीड़न प्रतिबल एफ, जिसको हम एफ सी से डिनोट करते हैं, इसकी जो वैल्यू मेगा पास्कल है, इसको हम भी जो है न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले किसी भी न्यूमेरिकल को सॉल्व करने का बेहतरीन अप्रोच होता है कि जो भी वैल्यू गिवन है उसको लिखिए और सभी की वैल्यू जो यूनिट है उसको सेम कर लीजिए। तो यहाँ पर सभी जो डाटा दिया गया था उसकी हमने यूनिट सेम कर लिए। अब जो है knuckle Joint में सबसे पहले जो आपका सॉल्व करने numericals को सॉल्व करने का मेथड होता है, सबसे पहले आपको डी की वैल्यू फाइंड करनी होती है। तो knuckle Joint में डी की वैल्यू कहाँ से मिलेगी, तो उसके लिए ये फार्मूला आपका यहाँ पर गिवन है, पी बराबर pi by four into D square into F T. P की भी वैल्यू आपको गिवन है, यहाँ से आप देख लीजिए, ठीक है। पी की वैल्यू 120 किलो न्यूटन है और उसके बाद यहाँ पे आपको एफ टी की भी वैल्यू गिवन है, पाई की वैल्यू आप जानते हैं तीन दशमलव एक चार होती है और सारी चीज़ें आप देखिए, पी की वैल्यू हमने रख दी है यहाँ पे, ठीक है, एफ टी की वैल्यू रख दी है। हमको चाहिए डी स्क्वायर की, तो डी स्क्वायर को हम एक साइड रखेंगे और बाकी को हम यहाँ पर ट्रांसमिट कर देंगे, यानी कि इनका हम ट्रांसफ़र कर देंगे। तो इधर डिवाइड में है, उधर चला जाएगा मल्टीप्लिकेशन में। इधर ये देखिए ये वाली वैल्यू आपकी मल्टीप्लिकेशन में है, ये दोनों डिवाइड में आ जाती हैं। और यहाँ से जब आप डी स्क्वायर की वैल्यू फाइंड करेंगे तो आपका जो है वो छियालीस एम एम लगभग आ जाएगा, ठीक है। तो डी की वैल्यू आपको छियालीस एम एम मिल जाएगी, यानी कि फोर्टी सिक्स एम एम आपकी डी की वैल्यू मिल गई, शाफ्ट का व्यास आपको पता चल गया है, ठीक है। अब जैसे ही आपको शाफ्ट का व्यास मिल जाए, सबसे पहले आपका काम होगा कि आपको जो है पिन का व्यास निकालना है, जो आई की मोटाई है उसको निकालना है, चिमटे की मोटाई निकालनी है, जो यानी कि जो आपका योक लगा होता है उसकी मोटाई निकालनी है, जो आपका जो आई लगी होती है उसका बाह्य व्यास ज्ञात करना है, पिन के सिरे का व्यास करना है, पिन के सिरे की मोटाई ज्ञात करनी, इतनी चीज़ें आपको ज्ञात करनी है और ये सारी चीज़ें आप बहुत ही ईजी तरीके से निकाल सकते हैं। जैसे ही आपकी डी की वैल्यू मिली, पिन का व्यास निकालने का फार्मूला जो होता है वो डी वन बराबर डी, यानी कि जो पिन का व्यास होगा वही शाफ्ट का व्यास होगा। तो डी वन की तो वैल्यू आपको पिन का व्यास, जो आपका शाफ्ट का व्यास आएगा वही आपका पिन का व्यास होने वाला है। तो डी वन बराबर डी के होता है, ठीक है। तो ये दोनों वैल्यू बराबर होती हैं। उसके बाद आपका आता है जो आपकी आई होती है, आई की मोटाई, आई की मोटाई निकालने के लिए यहाँ पर आपका फार्मूला है ए बराबर one point two five D, यानी कि डी की जितनी भी वैल्यू आए उसको जब हम point one point two five से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें जो है आँख की मोटाई मिल जाएगी। तो यहाँ पर जो आँख की मोटाई है इसको निकालने के लिए one point four five into forty six कर देंगे, इसकी वैल्यू मिल जाएगी। इसी तरह जो है हम चिमटे की मोटाई यहाँ पर ज्ञात कर लेंगे। पॉइंट सेवन फाइव का जब मल्टीप्लाई हम फोर्टी सिक्स से करेंगे, जो शाफ्ट का व्यास आया था, तो आपको चिमटे का व्यास मिल जाना है। उसके बाद जो आपकी आई लगी होती है उसका बाह्य व्यास, उसको हम डी टू से डिनोट करते हैं। तो जो आपका यहाँ पर वैल्यू आएगा डी, उसको यदि हम दो से गुणा कर देंगे तो उसका जो है जो आँख का बाह्य व्यास है वो निकल आएगा। उसके बाद आपको पिन के सिरे का व्यास निकालना है, तो उसके लिए जो भी आपकी जो डी की वैल्यू आई है फोर्टी सिक्स, जब हम उसको हम वन पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें जो है पिन के सिरे की मोटाई मिल जाएगी। ठीक है, सॉरी, ये आपका पिन के पिन के सिरे का व्यास मिल जाएगा। उसके बाद पिन के सिरे की मोटाई निकालने के लिए जो भी आपकी जो डी की वैल्यू आपके पास है फोर्टी सिक्स, ठीक है, उसको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे ये पॉइंट फोर से, तो हमें जो है पिन के सिरे की मोटाई मिल जाएगी, लगभग अट्ठारह दशमलव चार एम एम मिल जाएगी। देखिए numerical सॉल्व करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, इतना है कि आपको जैसे इसके बारे में पता होना चाहिए कि पिन का व्यास और शाफ्ट का व्यास बराबर होता है। आँख की मोटाई निकालने के लिए ए बराबर one point two five D, इसको याद करना पड़ेगा। चिमटे की मोटाई निकालने के लिए point seven five into D, आँख का बाह्य व्यास निकालने के लिए डी जो आए उसको दो से मल्टीप्लाई करना, यानी कि इतनी चीज़ें आपको यहाँ पर याद करनी पड़ेंगी। और आपको जो है डी का व्यास निकालने के लिए आपको ये दो ये दोनों चीज़ें याद कर लीजिए, आपको समझ लीजिए सारी चीज़ें आसानी से क्लियर कर ले जाएंगे। तो सारी वैल्यू आपको यहाँ पर गिवन है। अब आपको क्या निकालना है, सबसे पहले नक्कल पिन को कर्तन में असफल मानने पर, यानी कि जैसे ही आपका जो नक्कल पिन है वो सीयर के कारण यदि फेल हो जा रहा है तो उस कंडीशन में आपकी वैल्यू क्या होगी उसको हम यहाँ पर निकालते हैं। उसको निकालने का फार्मूला ये है, पी बराबर two into pi by four into D one का whole square into F S. अब सारी वैल्यू आपको पता है क्योंकि आपने डी वन की वैल्यू निकाली, एफ एस की दी गई थी, पी की वैल्यू दी गई थी, आपको यहाँ पर डी वन स्क्वायर की वैल्यू चाहिए, सॉरी यहाँ पर जो है आपको एफ एस की वैल्यू चाहिए। ठीक है, इसी की तो वैल्यू निकालनी, एफ एस की वैल्यू निकालनी, सारी मान आप रख देंगे यहाँ पे। और उसके बाद जब आप इसको कैलसी से सॉल्व करेंगे तो thirty six point one newton per M M square आ जाएगा। और यहीं पर एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, यदि किसी भी पॉइंट पर आपका जो मान है वो शाफ्ट के व्यास से ज़्यादा आ जाता है तो समझ लीजिए उसके आगे आप numerical सॉल्व नहीं कर देंगे, लिख देंगे कि जो है डिज़ाइन नहीं किया जा सकता। जैसे हमारी जो डी का व्यास आया था वो छियालीस आया था, जो सारी वैल्यू आप की यहाँ पर आएंगी वो छियालीस से कम ही होंगी। जैसे ही छियालीस से ज़्यादा हो जाएगी आप लिख देना इसके आगे जो है इसको हम डिज़ाइन नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ से आप इस फार्मूले के थ्रू जो है वो नक्कल पिन को कर्तन में असफल मानने पर इसकी वैल्यू आप निकाल लेंगे।
ठीक है, नेक्स्ट आपका जो है यहाँ से आपको एफ एस की वैल्यू मिल जाएगी। देन आपको क्या करना है, रॉड के सिरे को तनाव में असफल मानने पर, यानी कि रॉड के सिरे में पर यदि तनाव का बल लगता है उसके कारण यदि असफल हो जाए तो वहाँ पर आप कैसे वैल्यू निकालेंगे। तो सारी वैल्यू आपको डी टू की वैल्यू पता है, डी वन की वैल्यू पता है, ए की वैल्यू पता है, आपको एफ टी की वैल्यू चाहिए, सारी चीज़ आप रखेंगे, आपको एफ टी की वैल्यू जो है forty five point three six newton पर एम एम स्क्वायर हो जाएगी। देखिए यहाँ पर दो चीज़ें हमने एफ एस की वैल्यू निकाली, एफ टी की वैल्यू निकाली, और दोनों ही वैल्यू क्या है वो छियालीस से कम है, चाहे एक पॉइंट में ही कम हो लेकिन वो शाफ्ट के व्यास से कम ही होगी। उसके बाद जो है नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं, तो आपका चिमटे का तनाव में असफल होने पर आपको कंडीशन एफ टी की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो सिंपली आप इस वाले फार्मूले में रखेंगे पी बराबर D two minus D one into two B into F T. तो यहाँ से जो है आपका चिमटे का तनाव में असफल होने मानने पर जो है एफ टी की वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, उसके बाद जो है आप चिमटे का क्रशिंग में असफल होने पर जो वैल्यू निकालेंगे, आपको पी बराबर D into two B into F C पर वैल्यू आपको सारे मान रख देने हैं, और उसके बाद यहाँ से आप एफ सी की जो है वैल्यू आसानी से निकाल सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर एफ सी की वैल्यू निकाल, इसको यहीं पर रखने दीजिएगा, तो ये आ जाएगा पी बराबर D one into two B equals to F C. अब पी की वैल्यू आपको पता है एक सौ बीस गुणे दस की पावर आप यहाँ पर तीन कर देंगे, और यहाँ पर जो आपका डी वन की वैल्यू आएगी छियालीस यहाँ पर रख देंगे, और उसके बाद आप यहाँ पर जो बी की वैल्यू आएगी उसको टू के साथ मल्टीप्लाई कर कर भाग वगैरह कर कर इसकी जो वैल्यू है आसानी से निकाल सकते हैं। तो इस प्रकार जो आपका जो numerical है वो आ, आसानी से सॉल्व हो जाएगा। दो चीज़ें आपको अच्छे से याद रखनी है, एक तो सबसे पहले डी की वैल्यू निकालनी है, ठीक है, उसके बाद जो डी की वैल्यू आए सारी सारी चीज़ों में आपके मान रख देने हैं, वहाँ से आई का लंबाई चौड़ाई और उसका जो व्यास वगैरह निकाल कर आप स्टेप बाय स्टेप रखते चले जाएंगे, सारा सवाल आपका सॉल्व होता चला जाएगा। जैसे हमने एफ सी एफ टी ये सारी वैल्यू निकाली है, इनका जो मान है वो शाफ्ट के व्यास से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यदि ज़्यादा हो जाता है तो यहाँ पर लिख देंगे मान सुरक्षित नहीं है, अतः डिजाइन नहीं किया जा सकता है। तो जितनी भी आपकी वैल्यू आई होंगी वो छियालीस से आपको कम ही देखने को मिलेंगी। तो गाइज इस तरह आप अपना जो है numericals सॉल्व कर सकते हैं knuckle joint का। बाकी आपके कोई भी डाउट वगैरह है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। इस numerical की जो पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, टेलीग्राम पर जाकर आप अमित टेक्निकल स्टडी सर्च कर लीजिएगा और टेलीग्राम वगैरह ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो फिलहाल आज की इस वीडियो में यहीं तक, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।